कोरिय जिला के ग्राम पंच्राख पोड़ी में पीडियेश दुकान संचाला की मनमानी से गरीबों को अगस्त महिने का राश्न अभी तक नहीं मिला है। कोरोना संकत के दौर में ये मनमानी सरकार की मंच्रा को पलीता लगाती हुई नजर आए। सरपंच के मताविक दुकान संचालक ने समय पर पैसा जमा नहीं कराया, जो से राशन का आवंटन नहीं हो पाया. मैं तो बरी मुझंसी में मांगा हूं से कि मैं खाने की यह मेरे पास नहीं है, देद मैं गरीब आजी हूं तो मत तब वो दिया है मेरे रोप तो. सुसाइटिम चावल रखा हूं मेले से, चावल तो अभी तक है सर, या कि दिखती जी के सुसाइटिम में होगा, कब से कम नहीं तब पचासों बोरा होगा भी. इसका वज़ा यह कारण यह है कि सेल्समेन के द्वारा डेड़ी लेट से जमा किया गया, और इसी कारण से मैं लगातार एसडीम मेडम से कल भी में गया था, परसों भी गया था, और जीले में खाद अधिकारी से भी बात किया हूं, वो लोग बोले आप सेल्समेन के द्वा चावल बोल रहा है इस लिया मेटम किया जाएगा अभी मैं तुरंते जिला में लगाया था बोले आज चावल भंडारण हो जाएगा ऐसा मेरे को जानकारी मिला है और मैं लगातार इस समस्या को लेकर खुद दुखत हूं कि आज तक मेरे यहां ग्रामिडों को चावल नहीं जा रहा है जिसके लिए मैं खुद परिसान हूं और मैं लगातार आफिस में अधिकारियों के थुरू में लगा हूं कि जितना जल्दी हो सगे मैं कोशिश कर रहा हूं कि आज एक दो दिन के अंदर चावल मेरे पंचायत में मेरे ग्राम के लिए को उपलब्द हो ऐसा मैं कोशिश कर रहा हूं कि गाओं के दोरा मुशे जरसा बताया गया तो में तदगाल पता करने का कोशिश किया वही रासन का रासन आखिर मुट क्यों नहीं मिला है कुछ लोगों के कहना है कि गाड़ी का टेंडर जो होती है ना जिस पार उसके लिए लेड़ वरा है और अभी जिम्मेदारी बनती है, डिलर का जिम्मेदारी बनता है, अधिकारियों का जिम्मेदारी बनता है, इसके समद में कुछ आप करवा ही करवाएंगे, मैं विल्कुल मांग करूंगा,